नमस्कार दोस्तों, मैं मदन कुमार आपका स्वागत करता हूं। इस वीडियो में एक महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन देने का प्रयास है। आप सभी बहुत दिनों से परेशान हैं कि UPPCL TG-2 exam kab tak hoga, क्या एग्ज़ाम डेट होगी। तो सारा मैं इस वीडियो में आपको जानकारी देने का प्रयास करूंगा, जो अभी परिस्थितियां बन रही है कि कब एग्ज़ाम हो सकता है। ये ऑफिशियल नहीं है, मैं पहले ही बता दूं, जो सोचते होंगे ऑफिशियल है तो वीडियो छोड़ के जा सकते हैं। ये हमारा अनुमान है पंद्रह सालों से गवर्नमेंट जॉब में रहने का, और इस तरह जो परिस्थितियाँ बनती हैं, आगे क्या हो रही हैं, उसके अनुभव के आधार पर मैं बताने जा रहा हूँ। देखिए, आप सभी को मालूम है कि जनवरी तेईस में पाँच जनवरी दो हज़ार तेईस तक नगर निगम चुनाव करा लेने हैं, उसके पहले करा लेने हैं, क्योंकि नगर निगम और नगर परिषद की ही उत्तर प्रदेश में कार्यकाल खत्म हो रहा है पाँच जनवरी दो हज़ार तेईस को, और उससे पहले एग्ज़ाम ख़त्म कराना है, आपको इलेक्शन ख़त्म कराना है। अब देखिए, आपका नवंबर चल रहा है, आज हो गया पाँच नवंबर, और पाँच नवंबर तक अभी आपकी डेट नहीं आई है, ठीक है। और आपको बीस नवंबर तक अगर एग्ज़ाम होना होता तो पाँच नवंबर तक आपको एग्ज़ाम डेट घोषणा कर दिया जाता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और ज़्यादा संभावना है कि बीस नवंबर से पच्चीस नवंबर के बीच नगर निगम चुनाव के अधिसूचना जारी होना है। यदि अधिसूचना जारी हो जाता है तो आपका एग्ज़ाम यह नवंबर तथा दिसंबर में होना संभव नहीं लगता है, क्योंकि इसके लिए आपको मैन पावर उपलब्ध नहीं हो पाएगा और तमाम तरह की परेशानियाँ होगी जो प्रशासनिक स्तर पर होती है। तो यह आपको बीस नवंबर तक एग्ज़ाम नहीं होता है तो हमें अनुमान है कि दिसंबर के बाद, अर्थात नगर निगम परिषद चुनाव के बाद जनवरी जनवरी दो हज़ार तेईस में ये एग्ज़ाम संभव है। हालांकि आप तैयारी में ढीले ना पड़िए, तैयारी पूरी करते रहिए, और आपको संपूर्ण तैयारी कराने के लिए इस चैनल पर आपको प्रत्येक प्रकार का वीडियो डिस्क्रिप्शन के साथ साथ ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस भी कराया जा रहा है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे ही हमें कंफर्म जानकारी मिलती है हम अवश्य आपको देंगे चैनल के माध्यम से। लेकिन जिन परिस्थितियाँ बन रही है उसके अनुसार हमें लगता है कि यह एग्ज़ाम जनवरी दो हज़ार तेईस में होगा, इसके पहले संभव नहीं दिखता है। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।